छोटी छोटी को घुटने तक लंबा करने के राम बान साथ उपाई नमबर एक, चाय की पत्ती को पानी में उबाल कर इसे कंटेनर में रख लें और बालों को सैंपू करने के बाद इसे 20 मिनट बालों में लगा कर रखें फिर इने धोले इस से बाल, लंबे, काले, घने और शायनी होते हैं नमबर दो विटामिन E कैपसूल में एक चमच नारियल तेल मिक्स कर बालों में लगाने से बाल, लंबे, सिल्की और चमकदार होते हैं नमबर तीन, बालों को कलर और बलीच करने से बचें नियमित तोर पर इसका उप्योग करना बालों को रूखा और कमजोर वना देता है जिससे बाल पतले होने लगते हैं बालों को कलर करने के लिए प्राकिर्टिक मेंधी का इस्तेमाल करना चाहिए नमबर चार आप सब्ता में एक से दो बार मेंधी में एक अंडा मिलाकर बालों में अपलाई कर सकते हैं अंडी में प्रोटीन होता है जो बालों के विकास के लिए वहुत जरूरी है वही मेहधी बालों को प्राकिर्थिक रंग परदान करने और हेर ग्रोध बढ़ाने में बहुत लावकारी है आप इसमें नीम्बू का रस्वी मिला सकते हैं इससे भी बालों के विकास में मदद मिलती है नमबर पाच एक कबदही में दो चम्मच नारियल तेल और दो चम्मच एलो वेरा जेल मिला कर एक घंटे के लिए बालों में लगा ले ऐसा हफ़ते में एक वार करें ऐसा करने से बाल सिल्की और मजबूत होते हैं और दो गुना ज्यादा तेजी से पढ़ते हैं नमबर छे बालों को चम्काने के लिए कंडिस्नर खत्म हो गया होतो बाल धोने के बाद लाश्ट में आधा कप पानी में एक नीमबो निचोड़कर यूज करने से बाल चमक उठेंगे नमबर साथ तेजी से बाल बढ़ाने के लिए सबसे असरदार उपाई चार बड़े चम्मच गर मिनारियल तेल में दो बड़े चम्मच एलो वेरा जेल और एक बड़ा चम्मच रंडी का तेल मिलाएं अब इस मास्क को अपने बालों पर लगाएं इसे एक घंटे तक लगा रहने दे फिर धो लें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेर करें और डेली इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें